माइडियर स्टूडें लेक्चेर नॉमबर टू थिहोरा में तू इन्दीपेंडेंट वेरियेबल्स आर अंकोर्रिलेटिट दो इन्दीपेंडेंट वेरियेबल अन्कोर्रिलेटिड होते हैं क्या मिनिक है किसी दो वेरियेबल को इन्दीपेंडेंट कब गहते हैं इसका मतलब होता है बैच्चों कि कोवेरियन्स ओफ एक्स वाई इकोल टू जीरो होगा जो हम आर एक्स वाई निकालते हैं वो होता है कोवेरियन्स ओफ एक्स वाई बटे में स्टेनर डेविशन ओफ एक्स टेनर डेविशन ओफ वाई डैटी जीरो हैंस टू इन्डिपेंडेंट वैरियेबल्स और अन्कोरिलेटिड अब यहनि कि यदि दो वैरियेबल इन्डिपेंडेंट हैं तो अन्कोरिलेटिड होंगे आप मैं दूसरी बात करना थम tengo a जो कनवर्स क्या इसका कंवर्स ट्रू है आंसर इस नॉच इसका किनवर्स ट्रू नहीं और इस वारियेबल लिया एक्स एक वैरियेबल लिया वाई एक्स की वैईलू लिया आपने माइनस 스ay Mviolet 2-10 हो हौ य है लिया यह 0 और यह 28 x y कितना हुआ minus 27 minus 8 minus 1 0 1 8 27 जी यदि हम इसका covariance निकालते है covariance of x y तो क्या आएगा 1 by n summation x i y minus x bar minus y bar यह 7 0 बटे 7 x mean कितना आएगा 0 बटे 7 into 28 बटे 7 answer is 0 देखो यहाँ पर covariance 0 है covariance क्या है 0 बट क्या दिख रहे है ना आपको correlation कि इसका square है तो यदि उपरवाड़ी बात करें मैंने क्या का था independent apprise uncorrelated बट यहाँ पर यह 0 आगया है क्या गया जी 0 यदि यह 0 आगया है तो इसका rxy भी क्या हैगा 0 हैगा ठीक है बट यहाँ पर x और y independent नहीं है x and y are not independent but they are connected by relation y is equal to x यह बड़ा important है अब सवाल यह उठता है कि इसका मतलब इसका मतलब कब independent होगा जब आपको यह दे रखा हो कि relation linear है यदि relation है यह linear relation नहीं है यदि आपको यह नहीं कहा गया कि linear relation है तो आप इसकी आधार पर independent नहीं कह सकते हैं बच्चों कई बार एक word पूछ लिया जाता है known sense correlation यह known sense correlation क्या है if the two variables x and y are such that are such that it is not possible it is not possible to explain the casual relationship shift between relationship between them but the correlation but the correlation calculated calculated numerically basis it is called non-sense correlation it is called non-sense correlation example number of students number of students in a country with number of caterers in a country during last 20 years for example for examples number of students in a country in a country in a country number of caterers in India in the last 20 years आपको कोर्लेशन निकाल नहीं है आपके करने के लिए दे रहा हूँ यह दी देखो आपको X दे रखा है Y दे रखा है 1, 2, 3, 6, 4, 8, 5, 10, 7, 14, 8, 16, 10, 20 X, Y निकाल लेंगे देखिए covariance of X, Y कैसे निकलेगा summation of X, Y, I बटे में N summation of X, Y, I बटे में N यह में यह यहां से निकल जाएगा summation of X, Y, I summation of X, Y, I variance standard deviation जो होगा वो निकलेगा XI square बटे N minus XI बटे N का square X square निकाल लो एक, चार, सोला, पत्चीस, उननचाच, चोंसट, सो similarly हम यह निकाल सकते हैं और इन सभी values को यहां रखके हम क्या निकाल लेंगे जी? R coefficient of correlation तो ऐसे बहुत से question आप कर सकते हैं coefficient of correlation देखो क्या है कि compute A computer वाहिल calculating correlation between X and Y of 25 pairs observation मिली N तो 25 होगा sigma X 125 sigma X square 650 sigma Y 100 sigma Y square 460 sigma XY 508 बाद में इत्पता चला कि जो 6 और 14 था और 8 और 6 था ये और ये क्या है मैं बुरी बात बोलता हूं ये ये रीड किये गए जबकि correct ये थे ये value रीड कर ली गई जबकि correct value ये थी तो correct correlation निका ली तो देखिए N तो 25 का 25 रहेगा जो summation X था वो एप एकने 125 पड़ा था उसमें से 6 और 8 घटेगा और add होगा 8 और 6 125 का 125 रहेगा Summation Y जो कि 100 है 14 और 6 घटेगा 12 और 8 जूडेगा 100 का 100 रहेगा Summation X स्केर जो कि 650 है 6 का स्केर घटेगा 8 का स्केर घटेगा जूडेगा 8 का स्केर जमाचे का स्केर 650 Summation Y स्केर 460 14 का स्केर घटेगा 6 का स्केर घटेगा जूडेगा 12 का स्केर पलस 8 का स्केर 436 Summation of xy 508 में से ये घटेगा ये घटेगा 8 गुना 12 6 गुना 8 520 x बार क्या आएगा Summation x बटे n 125 बटा 25 5 y बार Summation y बटे n 4 Co-variance of xy क्या आएगा 1 by n Summation xy x बार y बार xy कितना है 520 बटा 25 5 गुना 4 खुल मिला का अंसर आएगा जी 4 बटे 5 अब निकालते हम Sigma x स्केर कितना है 650 बटे 25 माइनस 5 का स्केर अंसर कम्स टू बी 1 Sigma y का स्केर 36 बटा 25 आर क्या आएगा covariance of xy Sigma x sigma y 4 बटे 5 इसका 1 इसका 6 बटे 5 अंसर 2 बाई 3 अंसर आगया हमारा ये अब अगला question करते है सुनो x1 x2 independent variable है ये 10.3 का A x1 और x2 independent variable है इसका मतलब ये 0 है या covariance 0 है एक ही बात है हम ये linear function linear की बात कर रहे है मैंने फिर बताया है यदि linear नहीं होता तो दिक्कत होगे mean of x1 5 है mean of x2 10 है standard deviation of x1 2 है standard deviation of x2 3 है यदि u को मैं ये मान लू 3 x1 4 x2 v को 3 x1 minus x2 मानू तो r uv का r क्या निकलेगा देखिए बहुती simplest question है पहले हम covariance of uv निकल लेंगे covariance तो ये निकलेगा कैसे u minus u bar v minus v bar बटे में n ठीक है बेटा फ्री फी इक्स आई प्लिस प्लस x1i देखो इसको जो इन वेरियेबल को जो x लिखा है नया वेरियेबल x बढ़ा है इसको मैंने थोड़ा से ट्रीट करता हूँ एक्चुली हम इसको लेबलिंग बदल देते हैं थोड़ी से लेबलिंग बदल देते हैं u is equal to 3xi4yj x i y j टाइप एसे हम लेबलिंग करना चाहरे है चलो मैं दुबार बताएं उसको u क्या है 3x1 4x2 v covariance of u e covariance of u v ठीक है क्या होगा covariance of x y x i minus x bar y i minus y bar होता है अब हम ने ये function बढ़ा है तो u i हमने 3 इसके पहले element को हमने लिख दिया i 4 x 2 i यह यह जो है न वन आई यह x1 series का पहला element इसका भी पहला तो u bar होगा 3 x 1 bar 4 x 2 bar तो u i minus u bar क्या होगा क्यागभे 5 x 3 x 1 bar 5 x 2 bar 5 x 3 bar 5 x 1 bar 6 x 1 bar 5 x 1 bar इन दोनों की मल्टिपलाई करेंगे क्या होगा नाइन इसकी और इसकी मल्टिपलिकेशन बारा और इसकी और इसकी माइनस तीन तो टोटल मिलागे हो जगा नाइन इसकी और इसकी माइनस फूर यदि हम यहां भी समेशन लगा देते हैं यहां भी समेशन आ जाएगा यहां भी समेशन आ जाएगा ठीके में आद आप ध्यान सुनना यदि मैं इसको भी N से डिवाईडि कर देता हूं इसको भी N से इसको भी N से और इसको भी N से आपको ये ले रखा था कि covariance of XY क्या है 0 ये चीज आपकी 0 हो जाएगी ये बजाएगा 9 ये क्या आपका variance of X1 ये standard division दे रहता है यहां 4 minus 4 ये 9 that it again comes to be 0 ये बहुत बढ़ी आओ गया 9 इसका मतलब ये चीज जो आगई covariance of UV 0 आगया UV क्या आगया 0 ऐसे और भी बहुत question हो सकते हैं मैं question एक और बोल रहा हूँ B जान से सुनिए दो variable है यहां पर X वाले का mean भी 0 है Y वाले का mean भी 0 है X वाले का standard division 9 है Y वाले का standard division 12 है U बनाया हमने X plus 2Y और V बनाया हमने KX minus Y वो value निकाल लिया है जहां पर covariance of UV 0 होजाए Find the value of K ठीके बेटा Now we are coming to the next And today's last question यदि X Dash Deviation हो From me X dash I यह होगा Y dash I यह होगा R हमने यह प्रूव कर रहा है X I dash बटे sigma X Y I dash बटे sigma Y कैसे प्रूव होगा देखेए हम इस right hand side को लेके चलेंगे और R प्रूव करेंगे Securing both sides करो इसको square को दो जो जो ले इसका square प्लस इसका square 2 X I dash Y I dash 1 minus 1 by 2 N यहां से यह बार आएगा यदि यहां से यह बार आजाता है तो यह क्या बचेगा यह यहां पर dash भी यह जो है dash यह क्या है इसका square तो यह होता है actually में variance का square यह यह कट जाएगा N times कट के आजाएगा N यह भी कट के आजाएगा N यह कट के क्या जाएगा covariance क्याएगा जी covariance यह यह क्या बच गया जी यह यह क्या बच गया है तो this is nothing that R R में थोड़ी सी point बच गया है क्या बच गया है यह variance था इस variance को भी थोड़ा समय इसको लेके चलता हूँ यदि आप यहाँ इसके बटे में N ले जाओ तो यह 1 यह 1 इसके बटे में भी N ले जाओगे तो यह R बचेगा यह 2 हड़ चुगा यहां से तो 1 by 2 2 minus R जाखिए मैं फिर गता रहूँ यह N इसके नीचे जाएगा तब यह variance बचेगा यह N इसके नीचे जाएगा तो variance बचेगा इसके नीचे जाएगा ती है यह R बन जाएगी यह 2 R 2 R 2 R 2 R We get R Similarly यदि यहाँ पर आप minus की बज़ाए plus ले लेते हैं तो भी यह answer आ रहाता है ठीके बटा इनी के साथ आज की कारणी समाहत अारो जाएगा